फैक्टरी में सिग्रेट कैसे बनती है? दोस्तो दुनिया में सबसे कॉमन नशा सिग्रेट का ही होता है ये कर नैचुरल प्रोसेस के बाद ही बनाय जाती है लेकिन सेहत के लिए उतनी ही खतरनाग भी होती है सिगरेट में सबसे जरूरी चीज है तंबाकू जिसकी खेती की जाती है तंबाकू के पोदे उतने ही रखरकाव के साथ उगाय जाते है तीन से चार महीनों में ये तयार हो जाते है और तब उनको अलग-अलग करके सुखा दिया जाता है अच्छे से सुकने के बाद इनको फैक्टरी में भेजा जाता है जहां तंबाकू के महीन और बारिक टुकड़े किया जाता है इसके बाद एक डिपार्ट्वेर में सिगरेट का फिल्टर तयार होता है जो कि सेलूलो असिटिक फाइबर से बनता है अब सिगरेट का वो पेपर बनाय जाता है जिसमें तंबाकू बढ़ने वाला है यह रोलिंग पेपर मशीन के जरी अपने आकार में बदला जाता है और फिर आगे से तंबाकू और आकिन में फिल्टर को लगाय जाता है यहां cigarette बन कर तयार है जिनको packetों के जरी सभी जगे पहुचाए जाता है It's hard to say in one minute but I tried my best ऐसे वीडियो के लिए subscribe करें And thanks for watching